हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर आपको बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं यूपी scholarship से संबंधित दो महत्वपूर्ण और लेटेस्ट अपडेट के बारे में। अगर आप भी अपना scholarship form अभी तक फिल नहीं कर पाए हैं और फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को अपने अदर फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। सो चलिए फ्रेंड्स, आज के लेटेस्ट अपडेट आपको बता देते हैं। सबसे पहले तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि अगर आपका जो रिज़ल्ट है प्रीवियस क्लास का, जी हाँ दोस्तों, अगर आपका प्रीवियस क्लास का रिज़ल्ट आ चुका है और आपका ईयर वाइज एग्ज़ाम होते हैं तो तुरंत आप करंट सीज़न के लिए scholarship form फिल कर दीजिए और लास्ट डेट का वेट बिल्कुल ना कीजिए। फिर भी यहाँ पर हम बात करेंगे लास्ट डेट के बारे में कि आपके जो लास्ट डेट है वो क्या रखी गई है। और आज की इस वीडियो में मैं जो लास्ट डेट आपको बताने जा रहा हूँ वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगी। ये जो लास्ट डेट है ये कक्षा ग्यारह बारह, जी हाँ दोस्तों, कक्षा ग्यारह बारह और कक्षा ग्यारह बारह से ऊपर आपके जितने भी under graduate courses, post graduate courses, U G, P G जितने भी आपके कोर्स होते हैं, L L B, B L L B, B Tech, M Tech, M B B S, जितने भी आपके कोर्स हैं कक्षा ग्यारह बारह और बारह से ऊपर जितने भी आपके कोर्स हैं उन सभी के लिए, जितने भी कोर्स कॉलेजेस में पढ़ाए जाते हैं, यूनिवर्सिटी में पढ़ाए जाते हैं, उन सभी के लास्ट डेट सात नवंबर रखी गई है। चाहे आपका फ्रेश फॉर्म हो, यहाँ पर ध्यान दीजिए, चाहे फ्रेश फॉर्म हो या रिन्यूअल फॉर्म हो, सभी स्टूडेंट्स अपना scholarship form सात नवंबर तक ऑनलाइन फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं उन स्टूडेंट्स के बारे में जिनका जो कोर्स है वो सेमेस्टर वाइज होता है। जी हाँ दोस्तों, अभी रोहिलखंड यूनिवर्सिटी में भी सेमेस्टर सिस्टम लागू हो चुका है अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज में, B A, B S C, B com में, और उन स्टूडेंट्स के जो रिज़ल्ट हैं वो अभी तक डिक्लेयर नहीं किए गए हैं। बी ए का जो रिज़ल्ट है फर्स्ट सेमेस्टर का वो यूनिवर्सिटी ने अभी तक जारी नहीं किया है, काफ़ी ज़्यादा लेट रिज़ल्ट आ रहे हैं। तो ऐसे में सेमेस्टर सिस्टम वाले स्टूडेंट्स को एक चीज़ ध्यान रखना होगी कि उनका जो यहाँ पर scholarship form है वो तभी फिल हो पाएगा जब उनके दोनों रिज़ल्ट फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर क्लियर हो। लेकिन अगर आपका एक सेमेस्टर का रिज़ल्ट आ चुका है तो आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। आपका जो फॉर्म है वो सस्पेक्टेड कैटेगरी में रहेगा। अगर आपका एक सेमेस्टर का रिज़ल्ट आ चुका है फिर भी आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। इसके बारे में यहाँ पर बताया गया है, आप पॉइंट नंबर एक को ध्यान से पढ़ सकते हैं। उक्त समय सारणी की समय अवधि के अंतर्गत वार्षिक परीक्षा फल अथवा सेमेस्टर होने की दशा में दोनों सेमेस्टर का परीक्षा फल घोषित होने के बाद, यहाँ पर ध्यान दीजिए, दोनों सेमेस्टर का परीक्षा फल, जो आपका फर्स्ट सेमेस्टर होता है और सेकेंड सेमेस्टर, इन दोनों सेमेस्टर का परीक्षा फल घोषित होने के बाद उत्तीर्ण, प्रोन्नत यानी कि प्रमोटेड विद मार्क्स होने पर ही छात्र अपने पूर्व आवेदन पत्र का नवीनीकरण कर सकेंगे, ठीक है। यानी कि जिन्होंने यहाँ पर दोनों सेमेस्टर कंप्लीट कर लिए हैं वो सेकेंड ईयर का फॉर्म फिल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपका एक सेमेस्टर कंप्लीट हुआ है, एक सेमेस्टर का रिज़ल्ट आया है, तो यहाँ पर आपको ध्यान देना है। पॉइंट नंबर तीन में बताया गया है यहाँ पर पॉइंट नंबर तीन, ठीक है, छात्र द्वारा वार्षिक परीक्षा फल दोनों सेमेस्टर का परीक्षा फल ना निकलने की दशा में, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, दोनों सेमेस्टर का परीक्षा फल ना निकलने की दशा में रिजल्ट not yet declared का ऑप्शन चूज़ करते हुए ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। अगर आपका सेकंड सेमेस्टर का रिज़ल्ट नहीं आया है, आपको पता ही होगा अभी सेकंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम फॉर्म फिल नहीं हुए, यूनिवर्सिटी की बात करें रोहिलखंड की, तो आपका रिज़ल्ट भी नहीं आया होगा, ठीक है। ऐसे में क्या करना है, आपको फर्स्ट सेमेस्टर का आपका रिज़ल्ट आ चुका है, आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल कर देना है और प्रीवियस ईयर के जो रिज़ल्ट यानी कि मार्क्स की जहाँ पर डिटेल्स फिल होती है वहाँ पर ऑप्शन आता है कि आप प्रीवियस ईयर का कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं या फिर प्रमोट हुए हैं, तो वहाँ पर एक ऑप्शन और है रिज़ल्ट not yet declared, उस ऑप्शन को आपको चूज़ करना है। प्रीवियस ईयर के मार्क्स की जो डिटेल्स है वो यहाँ पर आपको फिल नहीं करना होगी। इस ऑप्शन को चूज़ करने के बाद आप अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। लेकिन ऐसे सभी छात्रों का जो डेटा है वो सस्पेक्टेड कैटेगरी में रहेगा, यानी कि संदेहास्पद कैटेगरी में रहेगा और इस टाइम टेबल के अकॉर्डिंग आपको समय दिया जाएगा अपने फॉर्म को सही करने के लिए। दो दिसंबर से लेकर पंद्रह दिसंबर तक का समय दिया जाएगा, ठीक है। फॉर्म फिल करने के बाद अब अपना फॉर्म कॉलेज में ले जाकर जमा करना होगा। जमा करने के बाद आपका फॉर्म कॉलेज से फॉरवर्ड होगा। उसके बाद आपको समय मिलेगा दो दिसंबर से लेकर पंद्रह दिसंबर तक का। ऐसे में अगर यूनिवर्सिटी आपका सेकंड सेमेस्टर का रिज़ल्ट पंद्रह दिसंबर तक जारी नहीं करती है एग्ज़ाम करवाने के बाद, तो ऐसे स्टूडेंट्स के जो फॉर्म हैं वो रिजेक्ट किया जा सकते हैं और आपको जो scholarship है वो भी नहीं मिल पाएगी। इसलिए अभी बिल्कुल सही समय है, तुरंत आपने जो एग्ज़ाम है वो जल्द से जल्द करवा लीजिए, अक्टूबर में ही करवा लीजिए, ठीक है। और दिसंबर से पहले पहले सेकंड सेमेस्टर का जो रिज़ल्ट है वो यूनिवर्सिटी से डिक्लेयर करवा लीजिए, अन्यथा यहाँ पर बड़ी संख्या में जो स्टूडेंट्स हैं वो छात्रवृत्ति से वंचित हो सकते हैं। ये भी सही है, हाँ, scholarship form फिल करने की या फिर जो यहाँ पर डेट ये बताई गई इसे एक्सटेंड किया जा सकता है, लेकिन आपको कोशिश करना चाहिए कि सभी स्टूडेंट्स मिलकर अपने रिज़ल्ट को जल्द से जल्द डिक्लेयर करवाएं और सेकेंड सेमेस्टर के एग्ज़ाम जल्द से जल्द करवाएं और उसका रिज़ल्ट जल्द से जल्द निकलवाएं, ताकि आगे छात्रवृत्ति मिलने में आपको किसी भी तरह की असुविधा ना हो। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी पसंद आई होगी। इसी तरह की पल पल की अपडेट के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अब हम मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.